Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। और आज अपने किचन में मैं बनाने जा रही हूँ गेहूँ के आटे से नमकीन तैयार करने वाली हूँ, जिसकी रेसिपी आप लोग के साथ मैं आज शेयर करने वाली हूँ। जी हाँ, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना, गेहूँ के आटे से हम आज बहुत ही टेस्टी और बहुत ही कुरकुरी नमकीन तैयार करेंगे, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। इसे बनाने के बाद आप मार्केट वाले नमकीन को भूल ही जाएंगे। तो देखिए ये नमकीन कितनी क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं और इस नमकीन को हम आटे से तैयार करेंगे तो ये खाने में भी बहुत हेल्दी है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। नमकीन तैयार करने के लिए मैंने यहाँ हाफ के जी गेहूँ के आटे का इस्तेमाल किया है और इसमें हम एक कप चावल के आटे का यूज़ करेंगे। इसकी वजह से हमारी जो नमकीन है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी। अब इसमें हम कुछ इंग्रेडिएंट्स को ऐड करेंगे। तो उसके लिए मैंने एक छोटी चम्मच यहाँ कलौंजी लिया है, इसमें हम इसे ऐड करेंगे। जी हाँ, ये वही कलौंजी है जिसे हम अचार वगैरह में यूज़ करते हैं। एक छोटी चम्मच यहाँ पे अजवाइन को यूज़ करेंगे। हाफ टेबल स्पून हमें यहाँ बेकिंग सोडा यूज़ करना है, जिसे हम मीठा सोडा, खाने का सोडा भी कहते हैं। इसमें थोड़ा रिफाइन ऑयल यूज़ करेंगे। रिफाइन ऑयल मैंने यहाँ बड़ी चम्मच से एक से दो चम्मच ऐड किया है। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक को ऐड कर देना है। अब सबको अच्छी तरह से आपस में मिक्स कर देना है और इसमें जो है हम मोइन करेंगे। उसके लिए अपने हाथों से अच्छी तरह से इसे हमें मोइन करना है और इसमें अच्छा सा बाइंडिंग आ जाए तब तक इसे हम मोइन करेंगे। तो देखिए इसे इस तरह से हाथों से मिक्स करना है। तो आज आपके हाथों की अच्छी एक्सरसाइज होने वाली है। और ये देखिए इसे मिक्स करते हुए मुझे एक से दो मिनट कंप्लीट हो चुके हैं और इसके अंदर बढ़िया बाइंडिंग भी आना शुरू हो गया है। बिना पानी यूज़ किए ये बहुत अच्छे से लड्डू के शेप में तैयार हो जा रहा है, यानी कि हमारा आटा जो है वो परफेक्ट हो चुका है। तो अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे। पानी को एक साथ ऐड नहीं करना है, इसमें बहुत कम पानी जाएगा, इसलिए इसे हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और बहुत अच्छी तरह से जैसे हम आटा लगाते हैं उस तरह से इसे गूंथ लेना है। इस आटे का डो हमें बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना है, इसे थोड़ा हार्ड ही रखना है। तो देखिए इस तरह से आपको आटा तैयार कर लेना है। अब इसकी हम छोटी-छोटी लोइयाँ लेंगे। लोइयाँ जो है नॉर्मल जो रोटी का साइज होता है उसे हम थोड़ा बड़ा ही लेंगे और जिस तरह हम रोटियां बनाने के लिए इसे गोल गोल बेलते हैं उसी तरह इसे बेल लेना है। जितनी पतली पतली नॉर्मल हम रोटी तैयार करते हैं बस उतना ही पतला इसे बेल लेना है।
और बेलते वक्त अगर आपको दिक्कत महसूस हो रही है तो आप इसमें थोड़ा सा सूखा आटा भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे गोल गोल रोटियों की शेप पे आप नहीं जाइए, इसमें कोई शेप मायने नहीं करता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि आपकी रोटी जो है वो परफेक्ट गोल होनी चाहिए। इस तरीके से अगर आपकी रोटी की जो शीट है वो अगर आड़ी टेढ़ी है तो भी चलेगा। तो देखिए, इस तरीके से मैंने एक शीट तैयार कर लिया है। अब इसकी कटिंग करेंगे। तो इस तरह से कटिंग आप चाहें तो कर सकते हैं, वरना कोई और सा भी डिज़ाइन आपको इसमें देना हो तो उस तरीके से भी आप कट कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने नमकीन को कट कर लिया है। अब इसे हम डीप फ्राई करेंगे। तो देखिए, इस तरह से बहुत ही सावधानी से आपको सारे नमकीन को अलग कर लेना है। चलिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं और इसे डीप फ्राई करते हैं। तो डीप फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ cooking ऑयल का इस्तेमाल किया है और सबसे पहले हम तेल को अच्छे से गरम करेंगे। आपका जो तेल है वो ना ही ज़्यादा गरम होना चाहिए और ना ही ज़्यादा ठंडा होना चाहिए। तो सबसे पहले आप इसे चेक करने के लिए एक नमकीन को इसके अंदर डालकर इस तरीके से चेक कर लीजिए, आपका तेल जो है वो ज़्यादा गर्म तो नहीं है, वरना एकदम से ही आप नमकीन को इसमें डालेंगे तो नमकीन जो है आपका वो जल जाएगा और अंदर से पकेगा नहीं। कि तेल की कितनी हीट है ये बहुत मायने रखती है नमकीन को क्रिस्प करने के लिए। तो सबसे पहले आप अच्छे से तेल को गरम कर लीजिए, उसके बाद आपको मीडियम टू लो रखना है गैस का फ्लेम, इससे आपकी जो नमकीन है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प बनेगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने तेल में सभी नमकीन को ऐड कर दिया है और इसे एक ही बैच में पूरा नहीं तलना है, आप थोड़ी-थोड़ी करके इसमें ऐड करिए। इसे तब तक हमें तलना है जब तक इसमें एक सुनहरा कलर ना आ जाए, इसका कलर चेंज ना होने लगे। तो नमकीन का कलर जो है वो चेंज होने लगा है। इस स्टेज में अब नमकीन को बाहर निकाल लेंगे। तो इस तरीके से आप बहुत ही हेल्दी तरीके से गेहूं के आटे से नमकीन को तैयार कर सकते हैं और इसे आप 15 से 20 दिन के लिए घर में स्टोर कर सकते हैं। एयर टाइट कंटेनर में इसे आप स्टोर करिए तो ये लंबे समय तक चलेगा। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी होता है। क्योंकि इसे हम लोगों ने गेहूं के आटे से तैयार किया है तो ये हेल्दी भी है, तो आप इसे अपने बच्चों को भी दे सकते हैं। ये बच्चों और बड़ों सभी को पसंद आएगा, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। देर किस बात की है दोस्तों, फटाफट अपने किचन में जाइए और इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की रेसिपी आप सबको कैसी लगी। पसंद आई हो रेसिपी, मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ शेयर करना नहीं भूलें और प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिएगा। और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप सबको मिले। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।